हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों यहाँ पे हम लोग सेकेंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और आपकी जो शुरुआत है इस कोर्स की वो सेकेंड चैप्टर से ही मैं कर रहा हूँ। पूरे 16 चैप्टर्स हमको फिजिक्स में पढ़ने हैं Maharashtra स्टेट बोर्ड के ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, जिसमें मैं स्टार्ट कर रहा हूँ आपके सेकेंड चैप्टर से और that is mechanicalpropertiesoffluid। ठीक है, तो इस, अ, एक साल के जर्नी को शुरू करते हैं सेकेंड चैप्टर से। उसके बाद फिर मैं फर्स्ट चैप्टर आपको पढ़ाऊंगा और उसके बाद फिर आपको जो ऑर्डर में दे के रखा है टेक्स्ट बुक में उसी ऑर्डर से आपकी पूरी फिजिक्स खत्म करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं सेकेंड चैप्टर आपका mechanicalpropertiesoffluid। तो देखो यहाँ पे वर्ड बच्चों फ्लूइड आ रहा है। फ्लूइड का मतलब क्या होता है? फ्लूइड का मतलब होता है something which can flow, something which can flow. जो चीज फ्लो कर सकती है उसको हम लोग फ्लूइड बोलते हैं। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल क्या आ सकता है बताओगे मुझे? एग्जाम्पल क्या आएगा? देखो, अ, जब हम स्टेट्स ऑफ मैटर की बात करते हैं तो बेसिकली हम तीन स्टेट्स ऑफ मैटर की बात करते हैं। मैटर तीन स्टेट में एग्जिस्ट करता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। उसके अलावा भी प्ला-, प्लाज्मा की बात करते हैं या फिर बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ऐसे और भी स्टेट्स ऑफ मैटर की बात होती है, लेकिन हम लोग खुद को ये तीन स्टेट्स ऑफ मैटर तक ही रेस्ट्रिक्ट रखेंगे। और आपको पता है कि सॉलिड, लिक्विड और गैस क्या होता है। <clears throat> अब मुझे एक बात बताओ कि फ्लूइड मैंने क्या कहा कि समथिंग which can flow, जो फ्लो हो जाता है, बह जाता है, उसको हम लोग फ्लूइड बोलते हैं। तो मुझे एक बात बताइए कि क्या सॉलिड फ्लो हो सकता है? सॉलिड अगर मैं सपोज करूं, जैसे ये फोन है, इसको मैं अगर रखूं तो क्या यहाँ से फ्लो हो जाएगा? नहीं होगा। तो सॉलिड फ्लूइड नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर लिक्विड होगा, जैसे मान लो पानी में डाल दूं यहाँ पे, तो फ्लो होके निकल जाएगा। इवन गैसेस भी एक जगह से दूसरी जगह फ्लो होके चला जाता है। तो गैसेस और लिक्विड्स को अगर आप छोड़ोगे तो एक जगह से दूसरी जगह फ्लो होकर चला जाएगा। तो ये दोनों को हम एक साथ क्या बोल सकते हैं? फ्लूइड बोल सकते हैं। तो एग्जाम्पल में अगर मैं देखूं इस केस में, तो एग्जाम्पल आपका क्या आ जाएगा बताओ? जस्ट अ सेकेंड, ये आपका एग्जाम्पल आ जाएगा fluid which can flow is, uh, liquids and gases. तो जितने भी आपके लिक्विड्स एंड गैसेस होते हैं ये सारे के सारे क्या होते हैं, इसको हम फ्लूइड्स बोल सकते हैं। सॉलिड्स आपका फ्लूइड नहीं होता है, लिक्विड्स और गैसेस सारे आपके क्या होते हैं, फ्लूइड होते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। अब हम इस फ्लूइड का क्या पढ़ेंगे बताओ? मैकेनिकल प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज का मतलब क्या होता है? मैकेनिकल प्रॉपर्टीज का मतलब ये वो प्रॉपर्टीज है जो फोर्स लगाने पर फ्लूइड दिखाएगा। ठीक है, under the action of force. Mechanical properties मतलब वो प्रॉपर्टीज जो ये शो करेगा under the action of force, under the action of force. मतलब अगर आप फोर्स लगाते हो फ्लूइड पे तो वो किस तरीके से बिहेव करेगा।
ये हो गया उसका मैकेनिकल प्रॉपर्टीज। देखो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स आप ऑलरेडी इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ चुके थे। सॉलिड का तो हमने पढ़ लिया, आपने इलास्टिसिटी, डिफॉर्मेशन, इन सब के बारे में पढ़ा है। तो हम क्या करते थे, जैसे मान लो एक प्लास्टिक है, उसको खींचेंगे तो किस तरीके से बिहेव करता है, या क्ले है, या ऐसे सॉलिड्स जो होते हैं जिस पर हम फोर्स लगाएंगे तो उसका शेप चेंज हो जाता है, वॉल्यूम चेंज हो जाता है। तो ये सॉलिड्स के मैकेनिकल प्रॉपर्टीज थे जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में। यहाँ पे अब बचा क्या, लिक्विड्स और गैसेस। लिक्विड्स और गैसेस को दोनों को हम एक साथ क्या बोलते हैं, फ्लूइड। और इस फ्लूइड के मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को हम लोग इस सेकेंड चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो ये तो भाई बच्चा आपका हुआ टॉपिक का मतलब, ठीक है। अब इसकी शुरुआत किससे होगी? शुरुआत होगी भाई इस फ्लूइड से ही शुरुआत होगी कि आखिर फ्लूइड होता क्या है। वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, समथिंग which can flow, जिसका एग्जाम्पल लिक्विड्स एंड गैसेस है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड की। तो देखो पहला चीज यहाँ पे आपका properties of fluid, properties of fluid, fluid के क्या-क्या प्रॉपर्टीज है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो देखो जनरली कैसा होता है ना, फ्लूइड के जो कुछ प्रॉपर्टीज बताए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है कि fluid they do not oppose deformation, they do not oppose deformation. अब इसका मतलब क्या है ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि ये डिफॉर्मेशन को अपोज नहीं करते हैं। डिफॉर्मेशन का मतलब होता है शेप को चेंज करना। अब जैसे अगर मान लो आप एक बलून लेके आ जाओ और उसको दबा दो तो उसका शेप थोड़ा कम हो जाएगा, शेप मतलब सॉरी वॉल्यूम उसका कम हो जाएगा, उसका शेप बिगड़ जाएगा। वैसे आप आटा लो, गूंदा हुआ आटा जिसको एकदम तैयार कर दिया गूंद के पूरा, मतलब पानी वगैरह मिला के जो रोटी बनाने के लिए आटा तैयार होता है ना, उस गूंदे हुए आटे को लो और उसको आप ऐसे फोर्स लगा के दबा दो तो क्या होगा, उसका शेप बदल जाता है। या रबर बैंड लो, उसको खींच दो तो क्या होगा, उसका शेप चेंज हो जाता है। तो ऐसे केस में देखो ये जो शेप चेंज होना होता है उसी को हम डिफॉर्मेशन बोलते हैं। डिफॉर्म मतलब, डिफॉर्मेशन मतलब क्या होता है एक हिसाब से चेंज इन शेप, ये ध्यान रहे, चेंज इन शेप और साइज, शेप और साइज में जो चेंज आता है उसी को हम क्या बोलते हैं, डिफॉर्मेशन। अब ये जो भी चीजें मैंने आपको बताई ये क्या करता है, जैसे सॉलिड्स होता है तो सॉलिड्स को अगर आप सॉलिड्स का शेप बदलने जाओगे तो ये उसको अपोज करता है, वो नहीं चाहता कि बदले, आपको जबरदस्ती खींच के उसका शेप बदलना पड़ता है। मान लो रबर बैंड लो, आप रबर बैंड को खींचो, उसका शेप बदलने लगो, उसके अंदर डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस करो, तो रबर बैंड भी आपको खींच के वापस अपने जगह पे आने की कोशिश करता है, समझे, वो अपना शेप बिगड़ने नहीं देना चाहता है। तो हम बोलते हैं कि रबर बैंड क्या कर रहा है, डिफॉर्मेशन को अपोज कर रहा है, मतलब वो कोशिश कर रहा है कि उसका शेप ना चेंज हो। वैसे अगर मान लो कोई सॉलिड उठाऊं मैं इस तरीके से, तो इस सॉलिड को भी अगर मैं फोर्स लगाऊं तो ये अपना शेप नहीं चेंज होने देगा। इसके अंदर जो ऑपोजिशन है, मतलब डिफॉर्मेशन के प्रति जो ऑपोजिशन है वो बहुत ज्यादा है, ये अपना शेप बिल्कुल चेंज नहीं होने देगा।
तो जो भी सॉलिड्स होते हैं वो ऑपोजिशन, डिफॉर्मेशन के खिलाफ ऑपोजिशन रखते हैं या फिर अपोज करते हैं, मतलब वो अपने शेप में चेंज नहीं होने देना चाहते हैं। आप जबरदस्ती करके कुछ सॉलिड्स का शेप बिगाड़ सकते हो, जैसे कि रबर बैंड की बात की मैंने, पर वो भी कोशिश करता है कि वापस आके अपने शेप में वापस आ जाऊँ मैं। लेकिन जो फ्लूइड्स होता है, फ्लूइड्स मतलब लिक्विड्स और गैसेस, ये डिफॉर्मेशन को अपोज नहीं करता। इसका शेप बिगाड़ दोगे तो बिगड़ जाएगा। अब मान लो यहाँ पे तुमने एक, अगर सपोज करो बकेट में पानी है और आपने क्या किया, ऊपर से ऐसे इसको मार दिया, तो वो वापस नहीं आएगा, बल्कि उसका शेप परमानेंटली बिगड़ जाएगा। ठीक है, पानी को ऐसे उड़ेल दिया, उसका शेप पूरा एकदम फैला दिया, बिगाड़ दिया, तो वो उसी फैले हुए शेप में ही रहेगा, रबर बैंड की तरह वापस नहीं आएगा और अपने डिफॉर्मेशन को अपोज नहीं करेगा। अपने अंदर जो शेप चेंज हो रहा है, साइज चेंज हो रहा है, उसको वो अपोज नहीं करेगा। वैसे अगर आप गैस को कॉम्प्रेस करके उसका वॉल्यूम कम कर देते हो और कम करके आप रख सकते हो उसको, और या फिर अगर सपोज करो आपने गैस को भी ऐसे लिया यहाँ पे, उसके बाद निकाल के उसको ऐसे फेंक दिया, तो वो वापस से अपने शेप को रिगेन नहीं कर पाएगा, अपने अंदर हो रहे डिफॉर्मेशन को अपोज नहीं करता है। कौन? फ्लूइड। तो ये इसकी सबसे पहली प्रॉपर्टी कि they do not oppose deformation. आप उसके अंदर कोई चेंजेस लाते हो तो परमानेंट चेंज हो जाता है, उसके अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है। सेकेंड चीज यहाँ पे ये है इसका प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड में कि they take the shape of container, they take the shape, they take the shape of container. जिस कंटेनर में आप डालोगे उसी कंटेनर के शेप का ये फ्लूइड हो जाएगा। जाहिर सी बात है, अगर आप सिलेंडर, एक सिलेंडर में गैस भर देते हो, फ्लूइड में गैस और लिक्विड्स दोनों आता है, याद रखना, फ्लूइड गैस और लिक्विड्स दोनों के लिए यूज होता है। अगर आप एक सिलेंडर में गैस भर दोगे तो गैस सिलेंडर के शेप का हो जाएगा। अगर आप एक ग्लास में पानी भर दोगे तो पानी ग्लास के शेप का होगा, उसी को लोटा में भर दोगे तो लोटा के शेप का हो जाएगा। आप जिस कंटेनर में लिक्विड को या फिर गैस को या फ्लूइड को रखोगे वो उस कंटेनर के शेप को ले लेगा। यही होता है आपका they take the shape of container. तीसरी चीज कि they have ability to flow, they have ability to flow, ability to flow मतलब उसके पास एबिलिटी होती है फ्लो करने की। तो ये तो हम जानते ही हैं कि फ्लूइड्स हम उसी को बोलते हैं जो फ्लो कर सकता है। तो इसके पास एक और प्रॉपर्टी है कि वो एक जगह से दूसरे जगह पे फ्लो हो जाता है। तो ये प्रॉपर्टी हो गई आपके फ्लूइड की। इसमें एक चीज नोट डाउन करना, जैसे मैंने आपको बताया कि प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड में they do not oppose deformation, जबकि सॉलिड्स डिफॉर्मेशन को अपोज करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो इसमें एक और चीज लिखा रहता है कि fluid, fluids do not oppose shear stress. ये shear stress को अपोज नहीं करता। इसका मतलब क्या, देखो shear stress का मतलब क्या होता है, दो टाइप का स्ट्रेस होता है। एक तो आपका होता है टेंसाइल्स एंड कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस, जिसको हम लोग नॉर्मल स्ट्रेस बोलते हैं, यहाँ पे लिख देता हूं मैं। एक होता है आपका नॉर्मल स्ट्रेस और दूसरा आपका होता है shear stress, ठीक है। अगर मैं सॉलिड्स की बात करूं तो सॉलिड्स दोनों स्ट्रेस को अपोज करता है, मतलब अगर आप उसमें नॉर्मल स्ट्रेस या shear stress produce करोगे तो फिर वो क्या करेगा, इन दोनों स्ट्रेस को अपोज करने की कोशिश करेगा। स्ट्रेस का मतलब जैसे अगर सपोज करो मैं यहाँ पे क्यूब ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल, जैसे सेकेंड ना, <laughs> कहाँ गया ये, मान लो यहाँ पे मैंने क्यूब ले लिया और एक क्यूब यहाँ पे भी ले लिया। अब देखो इस केस में अगर सपोज करो आप यहाँ पे एक फोर्स लगाते हो, ये नॉर्मल स्ट्रेस की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे shear stress की बात कर रहा हूँ। shear stress में क्या होता है, अगर आप आपके पास अगर सपोज करो ये जेली है, ठीक है, एक सेकेंड, अगर आपके पास सपोज करो ये एक जेली है, क्यूब का एक जेली है, और इस जेली के सबसे टॉप लेयर पे अगर आप इस तरीके से एक फोर्स लगाते हो, सबसे टॉप लेयर पे अगर आप फोर्स लगाते हो तो क्या होता है, टॉप लेयर पे जब आप टेंजेंशियल फोर्स लगाते हो तो उसका लेयर, ये पूरा शेप जो है थोड़ा सा बिगड़ जाता है। मतलब ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा कि यहाँ चला जाएगा, ये यहाँ चला जाएगा, तो ये यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा। I hope आप ये समझ पा रहे हो इस तरीके से। और ये एक सेकेंड, ये थोड़ा सा आगे ऐसे चला जाएगा। जब आप उसको धक्का मारोगे, इसके टेंजेंशियली इसको अगर सबसे टॉप सरफेस पे ऐसे धक्का मारोगे तो ये थोड़ा सा आगे चला जाता है, ऐसा शेप उसका बिगड़ जाता है, राइट। यहाँ पे जो आप स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हो, एक हिसाब से स्ट्रेस का अभी मतलब समझ लो कि आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो। फोर्स पर यूनिट एरिया जो आप अप्लाई करते हो उसी को हम स्ट्रेस बोलते हैं। तो हम जो स्ट्रेस अप्लाई करते हैं इससे क्या होता है कि ऐसे थोड़ा झुक जाता है आगे। अगर आप एक मोटी सी बुक लो, मान लो एक मोटी सी बुक को अगर टॉप का जो उसका कवर है उस पर अगर आप फोर्स लगाओ तो थोड़ा सा ऐसा आगे चला जाता है ना, पूरा शेप बिगड़ जाता है। तो इसमें क्या होता है देखो कि ये इसको इस यहाँ पे जो हम स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हैं, जो फोर्स अप्लाई कर रहे हैं पर यूनिट एरिया, इसको बोला जाता है शेयरिंग स्ट्रेस या shear stress. अब देखो जब ये shear stress को आप हटाओगे तो ये जेली वापस से अपने जगह पे आ जाता है, क्योंकि इस shear stress को वो अपोज करता है, उसको रोकने की कोशिश करता है और इसलिए वो वापस आने की कोशिश करता है। लेकिन ये जो है ये आपका सॉलिड ही कर पाएगा। नॉर्मल स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, नॉर्मल स्ट्रेस में दो टाइप का स्ट्रेस आता है। तो यहाँ पे अगर सपोज करो ये दो एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं। एक हमारा होता है टेंसाइल स्ट्रेस, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, एक को हम बोलते हैं टेंसाइल स्ट्रेस, और यहाँ पे दूसरे को हम लोग बोलते हैं नॉर्मल स्ट्रेस के अंदर आता है कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस, कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस। अच्छा बच्चों, जो भी मैं लिखा रहा हूँ इसका पूरा का पूरा नोट्स जो है आपका हैंड रिटन नोट्स भी मैं आपको देने वाला हूँ, और ये भी जो मैं लिखा रहा हूँ इसका भी पीडीएफ आपको मैं भेज दूंगा, ठीक है। तो आप ध्यान से बस सुनो अच्छे से, राइट। उसके बाद आपको नोट्स मिल जाएंगे तो आप उसको नोट डाउन कर लेना। टेंसाइल स्ट्रेस का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो मैं हर फेस को ऐसे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगाकर खींचता हूं चारों डायरेक्शन से, जब उसको मैं खींचता हूं तो इसको बोला जाता है टेंसाइल स्ट्रेस। परपेंडिकुलर फोर्स लगा के हर सरफेस पे मैं जब खींच रहा हूं तो उसको टेंसाइल स्ट्रेस बोला जाता है। और अगर परपेंडिकुलर फोर्स लगा के मैं अंदर दबा दूं, कॉम्प्रेस करूं, इसका वॉल्यूम कम करने की कोशिश करूं, कॉम्प्रेस करूं, तो उसे कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस बोला जाता है। तो आप फ्लूइड पे टेंसाइल या फिर कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस लगा सकते हो, नॉर्मल स्ट्रेस लगाते हो उसका अपोज करता है वो। जैसे एक बलून है, बलून में आप हवा भर दो, उसको आप चारों तरफ से अगर दबाओगे, कॉम्प्रेस करोगे तो ये वो अपोज करेगा। फ्लूइड शियर स्ट्रेस को अपोज नहीं करता, समझे। और सॉलिड्स दोनों स्ट्रेस को अपोज करता है, फ्लूइड जो है वो शियर स्ट्रेस को अपोज नहीं करता है। जैसे मान लो आपने एक पानी भर दिया ग्लास में और उसके टॉप सरफेस पे अगर सपोज करो आप ऐसे फोर्स लगाते हो तो पानी वहां से उछल के बाहर निकल जाएगा। इसके तरह नहीं, सॉलिड के तरह नहीं, जेल के तरह नहीं कि हाँ वो अपोज करके वापस आ जाएगा। तो आपका फ्लूइड्स शियर स्ट्रेस को अपोज नहीं करता है, नॉर्मल स्ट्रेस को कर लेता है काफी हद तक, ये भी जनरली बहुत ज्यादा नहीं कर पाता है वो, लेकिन फ्लूइड का जो फ्लूइड जो है वो शियर स्ट्रेस को बिल्कुल भी अपोज नहीं कर पाता, समझे। और शियर स्ट्रेस मतलब आपको बता दिया मैंने कि टॉप लेयर पे टेंजेंशियल जब फोर्स लगाते हो आप, तब हम बोलते हैं कि हम इस पर शियर स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हैं। सॉलिड है वो उसको अपोज कर लेगा, लेकिन फ्लूइड अपोज नहीं कर पाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी कि आपका सॉलिड नॉर्मल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस दोनों को अपोज करता है। नॉर्मल स्ट्रेस के अंदर टेंसाइल और कॉम्प्रेसिव दो टाइप का स्ट्रेस आता है, लेकिन फ्लूइड जो है वो शियर स्ट्रेस को अपोज नहीं कर पाता है, समझ गए। तो भाई ये तो आपकी हो गई फ्लूइड की प्रॉपर्टी और फ्लूइड के बारे में सारा का सारा डिस्कशन, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग। अब हम लोग बात करेंगे कि आइडियल फ्लूइड क्या होता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ आइडियल फ्लूइड या आइडियल फ्लूइड होता क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ आइडियल फ्लूइड, ठीक है। तो देखो आइडियल फ्लूइड अगर कोई फ्लूइड कब कहलाएगा, कोई भी फ्लूइड हो, अगर हम बात करें कि वो आइडियल फ्लूइड कब कहलाएगा, जब उसके पास ये सारी प्रॉपर्टीज हो। सबसे पहला कि ये फ्लूइड जो है इनकॉम्प्रेसिबल होना चाहिए, ठीक है, They are incompressible. जो आइडियल फ्लूइड होता है वो क्या होता है? इनकॉम्प्रेसिबल होता है। इनकॉम्प्रेसिबल का मतलब आप उसको कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, उसकी डेंसिटी चेंज नहीं कर सकते, आप उसको दबा के फ्लूइड का डेंसिटी बढ़ा या घटा नहीं सकते हैं, घटा भी नहीं सकते, बढ़ा भी नहीं सकते, they are incompressible. For example अगर सपोज करो एक ग्लास, मतलब उसका वॉल्यूम फिक्स होता है, एक ग्लास में अगर आप पानी भरोगे तो उसका वॉल्यूम पानी का फिक्स होगा एक ग्लास का ही, उसको आप खींच के ज्यादा नहीं कर सकते या फिर ग्लास में पानी को दबा के कम नहीं कर सकते, समझ गए? तो इसका मतलब वाटर जो है आपका इनकॉम्प्रेसिबल है। तो कोई भी आइडियल फ्लूइड उसकी एक प्रॉपर्टी तो होगी कि वो इनकॉम्प्रेसिबल होता है, लेकिन गैसेस याद रखना आपके आइडियल फ्लूइड में नहीं आएगा क्योंकि गैसेस इनकॉम्प्रेसिबल नहीं होता है, गैसेस को कॉम्प्रेस किया जा सकता है, ये आप जानते हो। आपके घर में जो सिलेंडर होता है, जो गैस का सिलेंडर होता है जिससे खाना पकता है, वो एक्चुअली कॉम्प्रेस्ड गैस ही होता है। तो गैसेस को कॉम्प्रेस किया जा सकता है, वो इनकॉम्प्रेसिबल नहीं है, और अगर इनकॉम्प्रेसिबल नहीं है तो आइडियल फ्लूइड के अंदर नहीं आएगा, समझे? सेकेंड ये है कि they, uh, their flow is irrotational, their flow is irrotational. उसका फ्लो इररोटेशनल होता है। इररोटेशनल का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो अगर लिक्विड फ्लो कर रहा है तो बड़े स्मूथ और आराम तरीके से फ्लो होगा। जैसे मान लो आपने देखा होगा कि अगर मान लो कहीं पानी फ्लो हो रहा है तो एकदम आराम से फ्लो हो। अब ऐसा नहीं कि भाई आपका फ्लूइड जो है ना यहाँ वहाँ इस तरीके से फ्लो होगा और उसके जो पार्टिकल्स है वो घूम घूम के ऐसे फ्लो होने लगेंगे, रोटेट हो जाएँगे। अगर किसी भी फ्लूइड में रोटेशन आ जाता है, ठीक है, आपने टोर्नेडो देखा होगा या, आ, जो तूफान आता है, बवंडर आता है, उसमें जो है आपका फ्लूइड या जो एयर होता है वो घूमने लग जाता है, रोटेट होने लग जाता है। अगर फ्लो रोटेशनल है तब वो आइडियल फ्लूइड नहीं कहलाएगा। आइडियल फ्लूइड में रोटेशन नहीं होता है, वो सीधे सीधे एक डायरेक्शन में फ्लो होता है, that means their flow is irrotational. ये दूसरी प्रॉपर्टी हो गई। तीसरी प्रॉपर्टी ये है कि they are non viscous, they are non viscous. अब ये नॉन विस्कस का मतलब क्या है? नॉन विस्कस का मतलब होता है कि उनके अंदर विस्कोसिटी नहीं होती है, नो विस्कोसिटी, और विस्कोसिटी का मतलब फ्रिक्शन होता है, आप समझ लो यहाँ पे। विस्कोसिटी मतलब एक समझ, एक हिसाब से समझ लो गाढ़ापन या फिर फ्रिक्शन। मतलब अगर सपोज करो कोई फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो उसके बहुत सारे लेयर्स होंगे। जैसे आप ग्लास में पानी रखो तो उसके बहुत सारे लेयर्स होंगे पानी के। जब एक फ्लूइड फ्लो होता है तो हर एक लेयर एक दूसरे पर फ्लो होता है। अब लिक्विड में कई बार क्या होता है कि लेयर्स के बीच में फ्रिक्शन होता है, उस फ्रिक्शन को ही हम विस्कोसिटी बोलते हैं।
अगर ये विस्कोसिटी नहीं है, लेयर्स के बीच में फ्रिक्शन नहीं है, बड़े स्मूथली आपका सारा लेयर्स या फ्लूइड फ्लो हो रहा है, तब उसको हम बोलते हैं कि ये नॉन विस्कस फ्लूइड है। ठीक है, अगर विस्कोसिटी ज्यादा होती है, फ्रिक्शन ज्यादा होता है, तो फ्लूइड का फ्लो थोड़ा स्लो हो जाता है, उसमें गाढ़ापन आ जाता है। जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पे सपोज करो एक ड्रॉप रखूं यहाँ पे हनी का, हनी मतलब शहद का, शहद का एक ड्रॉप रखूं और यहाँ पे वाटर का ड्रॉप रखूं, तो आपको पता है कि वाटर बहुत जल्दी नीचे आ जाएगा, लेकिन हनी नीचे आने में टाइम लेगा। उसका रीजन क्या है? हनी के लेयर्स के बीच में बहुत फ्रिक्शन होता है, ये विस्कस फ्लूइड है। वाटर उतना ज्यादा विस्कोसिटी उसके अंदर नहीं होता है, बहुत कम होता है, इसलिए बड़े जल्दी नीचे आ जाता है। तो विस्कोसिटी के बारे में और ज्यादा डिटेल में, फ्रिक्शन के बारे में और ज्यादा डिटेल में हम फ्लूइड में पढ़ेंगे आगे। बस मैंने यहाँ पे एक ओवरव्यू दे दिया क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर्टीज ऑफ आइडियल फ्लूइड के अंदर ये लिखा गया था। चौथी चीज यहाँ पे ये होगी आपका, क्या हो गया, they are incompressible, they are irrotational, they are non viscous and their flow is steady. Their flow is steady. अब स्टेडी फ्लो का मतलब क्या होता है? जैसे अगर मान लो आपका फ्लो, जैसे कोई लिक्विड ऐसे फ्लो कर रहा है, तो किसी भी पॉइंट पे, जैसे मान लो इस पॉइंट पे अगर मैं देखूं चीजें, तो इस पॉइंट पे जितने भी फ्लूइड के प्रॉपर्टीज है, चाहे इस पॉइंट पे फ्लूइड का प्रेशर हो या फिर किस वेलोसिटी से यहाँ पे ये फ्लो हो रहा है, यहाँ पे डेंसिटी क्या है इसका, जितने भी प्रॉपर्टीज है इस पॉइंट पे सारे के सारे फिक्स होंगे। जैसे मान लो यहाँ पे 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से वेलोसिटी के साथ ये जा रहा है, यहाँ का प्रेशर मान लो कुछ है, तो अगर सपोज करो कोई दूसरा पार्टिकल भी यहाँ पे आता है पीछे से फ्लो होकर, तो यहाँ पे आते आते उसका भी स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड ही हो जाएगा, उसकी भी वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड ही हो जाएगी, प्रेशर भी उतना ही हो जाएगा जितना इसके पहले था। मतलब इस पॉइंट की प्रॉपर्टी सारी हमेशा फिक्स होंगी। ये जरूर हो सकता है कि जब आप दूसरे पॉइंट पे चले जाओ, मान लो इस पॉइंट पे, तो इस पॉइंट पे हो सकता है वेलोसिटी बदल जाए, वेलोसिटी हो सकता है 2 मीटर पर सेकेंड हो जाए, लेकिन अब इस पॉइंट पे अगर वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकेंड है तो ये 2 मीटर पर सेकेंड ही रहेगा, समझे? हर पॉइंट की जितनी भी प्रॉपर्टीज होते हैं वो फिक्स होता है, अगर कोई फ्लो स्टेडी फ्लो हो तो। तो इसका मतलब क्या कि आपका अगर कोई फ्लूइड आइडियल फ्लूइड है तो वो हमेशा स्टेडी फ्लो में होगा, समझे? ये चार प्रॉपर्टीज जिसके पास होंगे तो ही हम उसको हम बोलेंगे कि वो एक आइडियल फ्लूइड है, बहुत अच्छा फ्लूइड मान के चल सकते हो आप, बहुत आइडियल फ्लूइड है। क्या इनकॉम्प्रेसिबल होना चाहिए, इररोटेशनल फ्लो होना चाहिए उसका, उसमें घुमाव नहीं होना चाहिए या रोटेशन नहीं होना चाहिए फ्लो में, नॉन विस्कस होना चाहिए, राइट, फ्रिक्शन नहीं होना चाहिए लेयर्स के बीच में, और लास्ट कि देयर फ्लो इज स्टेडी, उसका फ्लो कैसा होना चाहिए, स्टेडी। हर पॉइंट पे जो प्रॉपर्टीज है, वेलोसिटी, प्रेशर, डेंसिटी, वो हर पॉइंट का फिक्स होना चाहिए। अगर ऐसा कोई फ्लूइड है तो हम उसको क्या बोलेंगे, आइडियल फ्लूइड बोलेंगे। आई बात समझ में? फ्लूइड क्लियर हो गया, उसके प्रॉपर्टीज देख लिया हम लोग ने, आइडियल फ्लूइड के प्रॉपर्टीज देख लिए। अब हम बात को बढ़ाएंगे आगे और बात करेंगे कि भाई प्रेशर क्या होता है, प्रेशर ऑफ अ फ्लूइड, या सीधा हम प्रेशर की बात करते हैं, pressure exerted by a fluid. देखो प्रेशर क्या होता है, प्रेशर का डेफिनेशन क्या है आपका, it is normal force per unit area, normal force per unit area. देखो प्रेशर का फॉर्मूला जो होता है, pressure is normal force upon area. पहले नॉर्मली प्रेशर को समझ लेते हैं क्या होता है, और ये प्रेशर का मतलब वही है, हम यहाँ पे जो प्रेशर की बात कर रहे हैं वो प्रेशर एक्सर्टेड बाय फ्लूइड है, लेकिन पहले समझ लेते हैं कि भाई ये प्रेशर का मतलब क्या होता है। Pressure P is equal to F force upon area. See अगर सपोज करो किसी सरफेस पे अगर आप फोर्स लगा रहे हो, मान लो सरफेस है, इस सरफेस का टोटल एरिया ए है और इस पर आप फोर्स लगा रहे हो, तो आप प्रेशर कैसे कैलकुलेट करते हो, फोर्स अपॉन एरिया। पर एक्चुअल में प्रेशर है क्या? जब मैं बोलता हूं कि मैंने किसी पर ज्यादा प्रेशर डाला, तो क्या इसका मतलब ये होता है कि मैंने उस पर ज्यादा फोर्स लगाया? तो अगर मान लो फोर्स था ही, तो फिर प्रेशर की जरूरत क्यों पड़ी? फिर हमने अलग से फिर ये प्रेशर क्यों डिफाइन किया? हम ये नहीं बोल सकते थे कि हाँ भाई मैं यहाँ पे ज्यादा फोर्स लगा रहा हूं, मुझे फिर ये अलग से प्रेशर लाने की जरूरत क्यों पड़ी? या दोनों में डिफरेंस है, दोनों एक ही चीज नहीं है। अब देखो मैं एक एग्जांपल देता हूं, जैसे फोर्स कई बार क्या होता है ना कि आपको धोखा दे सकता है, मतलब फोर्स जो है वो आपको सही आइडिया कई बार नहीं दे सकता। जैसे अगर मान लो सपोज करो कोई बोलता है कि मैंने इस पर 50 न्यूटन का फोर्स लगाया और दूसरा पर्सन बोल रहा है कि नहीं मैंने तो इस पर सिर्फ 2 ही न्यूटन का फोर्स लगाया, तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि जो 50 न्यूटन फोर्स लगाया था जिस बंदे ने वो ज्यादा खतरनाक था और जिसने सिर्फ 2 न्यूटन फोर्स लगाया वो ज्यादा चोट नहीं लगा पाया होगा, वो कम चोट लगाया होगा। <laughs> ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखो एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो एक बार क्या हुआ कि एक, अ, बहुत हट्टा कट्टा आदमी आया मेरे सामने, मेरे साथ लड़ने के लिए आया, तो वो मेरे सामने खड़ा हो गया और उसने क्या किया, एकदम जोरदार घूंसा मेरे मुंह पे लगा दिया और बहुत जोर का दर्द हुआ था। उसने मेरे बॉडी पर हो सकता है मान लो लगभग 50 न्यूटन का फोर्स लगाया हो या एक जबरदस्त फोर्स लगाया तो मान सकते हो, यहाँ पे वैल्यू जाने दो, अब मुझे काफी चोट लगा, ठीक है, लेकिन उसके बाद जो मैंने किया वो आज तक मेरे सामने नहीं आया और वो काफी डर गया मुझसे। मैंने उस पर ज्यादा फोर्स नहीं लगाया, मैंने बस हल्का सा प्यार से उसको छुआ था और उतने में वो डर गया था। उसने मुझ पर बहुत ज्यादा फोर्स लगाया था, मैंने उस पर बहुत ही मामूली सा फोर्स लगाया, फिर भी उस पर असर ज्यादा पड़ा, उसे ज्यादा तकलीफ हुई, मुझे कम तकलीफ हुई। अब तुम बोलोगे सर ये कैसे? बड़ा सिंपल था। उसने जैसे ही मुझ पे घुसाल मारा जबरदस्त फोर्स से, मैंने क्या किया, अपने जेब से सुई निकाला और बड़े प्यार से उसमें उसको घोंप दिया, बड़े प्यार से उसके अंदर घुसा दिया, छोटा सा सुई। अब मुझे ज्यादा फोर्स लगा भी नहीं, बड़ा हल्का सा फोर्स मैंने लगाया, लेकिन उसको दर्द ज्यादा हुआ, मुझे जितना दर्द हुआ उससे काफी ज्यादा दर्द हुआ और वहां से वो भाग गया।
अब मुझे एक बात बताओ, हो सकता है उसने 50 न्यूटन का फोर्स मुझ पर लगाया हो, लेकिन ज्यादा खतरनाक कौन सा साबित हुआ बताओ? मेरे 2 न्यूटन का फोर्स या मेरे 20 न्यूटन का फोर्स। 20 क्या मान के चलो मैंने 5 न्यूटन का ही फोर्स लगाया होगा, लेकिन ये 5 न्यूटन का फोर्स मैंने जो लगाया था वो उसके 50 न्यूटन फोर्स पे ज्यादा भारी पड़ गया। ये हुआ क्यों? उसका रीजन ये है कि भाई हमने कितने एरिया पे फोर्स लगाया है ये ज्यादा मैटर करता है। <laughs> देखो 50 न्यूटन का फोर्स उसने घूसे से लगाया था तो उसका पूरा 50 न्यूटन का फोर्स इस पूरे एरिया पे स्प्रेड हो गया, लेकिन मेरा भले ही 5 न्यूटन का फोर्स था, मेरे 5 न्यूटन का फोर्स एकदम पॉइंट पे जाके लगा, मतलब पूरा 5 न्यूटन का फोर्स एकदम छोटे से एरिया में जाके कॉन्सेंट्रेट हो गया और इसीलिए उस पर असर ज्यादा पड़ा। इसका मतलब फोर्स ज्यादा असर डालेगा कि नहीं डालेगा इस बात की कोई गारंटी नहीं। 5 न्यूटन का फोर्स 50 न्यूटन के फोर्स पर भी भारी पड़ गया था। असर डालने का काम क्या होता है, उसमें एक और चीज मैटर करता है कि वो फोर्स कितने एरिया पे लग रहा है। अगर आपने सारा फोर्स एक छोटे से एरिया पे कॉन्सेंट्रेट कर दिया तो उसका असर बहुत ही खतरनाक हो सकता है। लेकिन अगर मान लो मैं बहुत ज्यादा फोर्स भी लगा रहा हूं और लेकिन वो बहुत बड़े से एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, तब उसका असर ज्यादा नहीं होगा, समझे? तो हम क्या करते हैं यहाँ पे वही काम करते हैं, हम ये निकालने की कोशिश करते हैं कि आप यूनिट एरिया में कितना फोर्स लगा रहे हो। यूनिट का मतलब याद रखना बच्चों होता है 1। यूनिट का मतलब क्या होता है? 1 होता है। मैं यहाँ पे लिख के देता हूं कि बात हमेशा ध्यान में रखो, यूनिट का मतलब क्या होता है? 1 होता है, समझे? तो इसका मतलब आप 1 मीटर स्क्वायर एरिया पे कितना फोर्स लगा रहे हो वही आपका प्रेशर होता है। एक सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे अगर मान लो ये पूरा पर्टिकुलर एरिया है और ये एरिया आपका मान लो 10 मीटर स्क्वायर का एरिया है, 10 मीटर स्क्वायर का एरिया है। इस 10 मीटर स्क्वायर के एरिया पे अगर मान लो मैंने 50 न्यूटन का फोर्स लगाया तो ये 50 न्यूटन का फोर्स पूरे एरिया पे स्प्रेड होगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब मुझे बताओ कि हर 1 मीटर स्क्वायर एरिया पे कितना फोर्स लग रहा है? हर 1 मीटर स्क्वायर एरिया पे, इस पूरे 10 मीटर स्क्वायर एरिया पर आपने टोटल कितना फोर्स लगाया? 50 न्यूटन। तो हर मीटर स्क्वायर एरिया पे कितना फोर्स लग रहा है? ये 1 मीटर स्क्वायर का जो एरिया है पूरे 10 में 50 लग रहा है, तो एक में कितना लगेगा? एक में लगेगा 5, 5 न्यूटन का फोर्स लगेगा। हम बोलेंगे 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। हर मीटर स्क्वायर में हर 1 मीटर स्क्वायर के एरिया पे 5 5 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। हर 1 मीटर स्क्वायर के एरिया पे अगर 5 5 न्यूटन का फोर्स लगेगा तो 10 मीटर स्क्वायर के एरिया में टोटल 50 न्यूटन का फोर्स हो जाएगा। तो ये जो 5 हमारे पास सामने आया है उसी को हम क्या बोलते हैं? प्रेशर बोलते हैं कि भाई मेरा प्रेशर जो है वो 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का है। तो बात सिंपल है, अगर आपका प्रेशर ज्यादा होगा तो असर ज्यादा होगा। इसका मतलब उसने मुझे घूसा मार के बहुत ज्यादा फोर्स लगाया तो था, पर उसका एरिया ज्यादा था, डिस्ट्रीब्यूट हो गया तो उसका प्रेशर कम हो गया, उसके यूनिट एरिया में बहुत कम फोर्स आया होगा।
लेकिन मैंने फाइव न्यूटन का ही फोर्स लगाया था, लेकिन बहुत छोटे से एरिया में लगाया था। अब छोटे से एरिया में लगाया था, इसके वजह से मेरा प्रेशर ज्यादा था। इसका मतलब अगर प्रेशर ज्यादा होगा तो फिर आपका असर ज्यादा होगा। तो क्योंकि मैंने सुई से उसको मारा था, तो सुई का आप देख सकते हो कि सरफेस एरिया कितना पतला होता है, इतना छोटा सा एरिया था, उसमें सारा फोर्स लगा था, तो मेरा जो प्रेशर है वो काफी ज्यादा हुआ था, इसके वजह से वो ज्यादा गहरा चोट लगा था उस केस में, समझे? तो ये आपका प्रेशर का मतलब समझ में आ गया कि एक यूनिट एरिया में आप कितना फोर्स लगा रहे हो। भले आप बहुत ज्यादा फोर्स लगा रहे हो, लेकिन एरिया ज्यादा होने की वजह से यूनिट एरिया में अगर कम फोर्स लग रहा है तो आपका प्रेशर भी कम होगा। तो इस पूरे इसमें आप देख सकते हो कि हर मीटर स्क्वायर में आपका फाइव फाइव न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो हम बोलेंगे कि हमारा जो प्रेशर है वो फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। पर मतलब हर एक मीटर स्क्वायर में आपका फोर्स फाइव न्यूटन है, and that is your pressure. तो प्रेशर हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, फोर्स अपॉन एरिया। तो यहाँ पे देखो आपका आ, देखो ये फाइव आपका इस फॉर्मूले से भी आ जाएगा, कैसे बताओ? और ये फाइव आया कैसे, आपने फिफ्टी न्यूटन को टेन मीटर स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, वैसे ही आया ना। तो अगर आप यहाँ पे प्रेशर निकालते हो तो कैसे निकालोगे, फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स कितना है बताओ, फिफ्टी न्यूटन का, प्रेशर कितना है टेन का, डिवाइड कितना आ गया फाइव, और प्रेशर का यूनिट क्या होगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और यहाँ पे आपका फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का प्रेशर आ गया। आई बात समझ में, यहाँ पे क्लियर है? चलो इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ पे। अब मेरा क्वेश्चन और है यहाँ पे कि जैसे अगर सपोज करो मैं ये जो प्रेशर निकाल रहा हूँ, यहाँ पे मैंने प्रेशर निकाला, अब तुम कैलकुलेट कर सकते हो ना प्रेशर, फोर्स अपॉन एरिया। तो यहाँ पे क्लियरली देखो कि जितना ज्यादा फोर्स होगा उतना ही ज्यादा प्रेशर होगा। अगर मैं फोर्स फिक्स करता हूं तो एरिया डिनोमिनेटर में आ रहा है, तो क्लियर है कि जितना ज्यादा एरिया होगा उतना ही ज्यादा प्रेशर होगा, उतना कम प्रेशर होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। अगर मैं एक ही फोर्स फिक्स कर देता हूं तो जितना कम एरिया पे वो फोर्स लगेगा उतना ही ज्यादा प्रेशर होगा, क्योंकि प्रेशर और एरिया जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसलिए एरिया बहुत कम रखोगे तो आपका प्रेशर ज्यादा होगा। वही फोर्स अगर आपने ज्यादा एरिया पे लगा दिया तो आपका प्रेशर काफी कम हो जाएगा। इसलिए घूसा और सुई में आपको डिफरेंस समझ में आया कि एरिया बहुत कम था, इसके वजह से प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया था, और सुई मुझे बस थोड़ा सा ही फोर्स लगाया मैंने तो प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया। इसलिए हम क्या करते हैं कि आपका जो ये होता है सब्जी जब हम काटते हैं तो हम क्या करते हैं, आपकी जो छुरी होती है, नाइफ होती है, उस नाइफ के एज को बहुत शार्प कर देते हैं। नाइफ के एज को जब बहुत शार्प कर दोगे तो उसका एरिया बहुत कम हो जाएगा। एरिया एकदम कम होने की वजह से जब आप थोड़ा सा भी फोर्स लगाते हो तो प्रेशर इतना ज्यादा हो जाता है कि फट फट करके पूरी सब्जी कट जाती है।
अगर आपने एरिया ज़्यादा कर दिया, उसको मोटा कर दिया, तब आपका प्रेशर बहुत कम हो जाएगा। एरिया ज़्यादा करने पर प्रेशर बहुत कम हो जाएगा, तो आपको ज़्यादा फोर्स लगेगा उसी सब्जी को काटने के लिए, क्योंकि प्रेशर काफ़ी कम हो चुका है, समझे? तो इसलिए हम क्या करते हैं, उसको धार करते हैं। जितना पतला होगा उसका एरिया, जितना कम होगा उसका एरिया छुरी का, उतना ही ज़्यादा प्रेशर होगा, उतने ही आसानी से आपकी सब्जी कट जाएगी, समझ गए? तो भाई ये खेल है आपका सारा प्रेशर का। अच्छा, यही प्रेशर मतलब किसी पर्टिकुलर एरिया पे जब आप फोर्स लगाते हो तो फोर्स पर यूनिट एरिया ये आपका प्रेशर होता है। यही प्रेशर आपका लिक्विड भी एग्जर्ट करती है। अगर लिक्विड के कांटेक्ट में कोई सरफेस होता है, मानो लिक्विड में आपने कोई ऑब्जेक्ट डाल दिया या फिर आपने किसी कंटेनर में लिक्विड को रख दिया इस तरीके से, तो ये लिक्विड क्या करता है, जिस सरफेस के कांटेक्ट में है उस पर फोर्स एग्जर्ट करता है। और फोर्स एग्जर्ट करता है, इसका मतलब force per unit area calculate करोगे तो प्रेशर आ जाएगा। इसका मतलब लिक्विड या फिर कोई भी फ्लूइड, मैं लिक्विड ही क्यों बोलूं, फ्लूइड, चाहे कंटेनर में अगर आप गैस भी भर दो तो ये गैस भी क्या करेगा बताओ, इस वॉल के कंटेनर पर फोर्स एग्जर्ट करके उस पर प्रेशर एग्जर्ट करेगा। तो अगर किसी फ्लूइड के कांटेक्ट में कोई भी मटेरियल है, कोई भी सब्सटेंस है या कोई भी सरफेस है, <laughs> तो उस सरफेस पे फ्लूइड क्या करता है, प्रेशर एग्जर्ट करता है। Force per unit area pressure exert करता है, और उसी को हम बोलते हैं प्रेशर एक्सर्टेड बाय फ्लूइड। तो यहाँ पे हम प्रेशर एक्सर्टेड बाय फ्लूइड की ही बात करेंगे कि फ्लूइड भाई कितना प्रेशर किस पे एक्सर्ट कर रहा है। चलो एक चीज तो ये हो गया। दूसरा मुझे एक और बात पूछना था कि जैसे मान लो ये तुम्हारे पास ये बोर्ड दिख रहा है आपका, इस बोर्ड का कुछ ना कुछ एरिया होगा। मान लेते हैं ये जो बोर्ड है जो सामने मुझे दिख रहा है, इस बोर्ड का एरिया 15 मीटर स्क्वायर है, ठीक है। और इस पर मैं ऐसे जोर से मारता हूं और टोटल फोर्स में यहाँ पे मान लेते हैं 75 मीटर स्क्वायर का, 75 न्यूटन का फोर्स मारता हूं। कितना? 75 न्यूटन से इसको हिट करता हूं जोर से। तो क्या आप कैलकुलेट कर सकते हो कि मैंने इस पर कितना प्रेशर एक्सर्ट किया? चलिए फॉर्मूला तो आपके सामने ही है। प्रेशर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर्स अपॉन एरिया। अब फोर्स कितना लगेगा बताओ, 75 न्यूटन का, आपने एरिया कितना है 15 का, तो ये कितना हो जाएगा 15 5 से 75 होता है, 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये आपका प्रेशर आ गया इस बोर्ड पे। चलो वेल एंड गुड। अब मान लो कि मैं क्या करता हूं कि यहां से नीचे से एक ऐसा फोर्स लगाता हूं, ठीक है, यही सेम फोर्स 75 न्यूटन का मैं ऐसे नीचे से लगाता हूं, एकदम एकदम ये बोर्ड दिख रहा है ना, इसको ऐसे लगाता हूं मैं, ऐसे एक सीधे से मार रहा था और यही 75 न्यूटन का फोर्स मैं ऐसे लगा रहा हूं।
तो क्या मुझे एक बात बताओ कि बोर्ड को जितना पहले चोट लगा था अब भी उतना ही चोट लगेगा? मैंने फोर्स सेम लगाया और एरिया भी सेम है, बोर्ड का एरिया तो चेंज होने वाला नहीं है, 15 मीटर स्क्वायर है। फोर्स भी मैंने 75 न्यूटन का ही लगाया है। तो क्या ये 75 न्यूटन का ऐसे और 75 न्यूटन का ऐसे मैं मारूं, दोनों केस सेम है? बिल्कुल नहीं। अगर आप सीधे सीधे मारोगे परपेंडिकुलर तो चोट ज्यादा लगेगा, अगर आप ऐसे मारते हो तो चोट कम लगेगा, समझे? तो एक्चुअली में आपका जो प्रेशर डिफाइन होता है वो कैसे डिफाइन होता है? Normal force per unit area. मतलब जो आप नॉर्मल फोर्स एग्जर्ट होता है सिर्फ वही कंसिडर किया जाता है, समझे? प्रेशर के टाइम पे जो आप परपेंडिकुलर, नॉर्मल मतलब होता है परपेंडिकुलर, ये तो पता है ना सब लोग को। नॉर्मल का मतलब क्या होता है? नॉर्मल मीन्स परपेंडिकुलर। तो जो आप परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हो, that perpendicular force per unit area is your pressure. तो प्रेशर कैलकुलेट करते समय हम परपेंडिकुलर फोर्स को कंसिडर करते हैं, नहीं तो फिर कैसा होगा कि मैं ऐसा मारूँगा तो भी भाई आपका फोर्स तो सेम है 75 न्यूटन और एरिया क्या है 15 मीटर स्क्वायर, वही सेम है, तो आपका आंसर तो सेम आएगा। पर हमको पता है कि इस केस में प्रेशर कम लगा है और इस केस में प्रेशर ज्यादा लगा है। तो अगर एक एंगल पे भी फोर्स लगे, जैसे मान लो आपने एक एंगल पे फोर्स लगाया, तो हमको पूरा का पूरा फोर्स नहीं लेना, उसका बस एक कंपोनेंट लेना है। मान लो आपने क्या किया, एक एंगल पर फोर्स लगाया और ये हॉरिजॉन्टल से मान लेते हैं एंगल बन रहा है, अ, 60 डिग्री का, ठीक है। तो आप क्या करो, इसको दो कंपोनेंट में डिवाइड करो। दो कंपोनेंट में कैसे डिवाइड करोगे? ये टिप दिख रहा है, टिप से एक परपेंडिकुलर, यहाँ एक कंपोनेंट, ठीक है, और टिप से यहाँ पे दूसरा परपेंडिकुलर हम यहाँ पे लगाएँगे। इसी टिप से एक दूसरा परपेंडिकुलर आप यहाँ ड्रॉ करोगे, ये रहा। और आपको पता है एक फोर्स को अगर आप दो कंपोनेंट में डिवाइड करते हो तो मान लो ये फोर्स एफ है, समझे, तो इसको दो कंपोनेंट में डिवाइड करोगे तो थीटा के साथ जो कंपोनेंट लगता है उसमें कॉस थीटा आता है। तो इस फोर्स को मैंने एक कंपोनेंट यहाँ लगा दिया and this is F cos theta, ये एफ कॉस 60 डिग्री, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एफ साइन 60 डिग्री, समझे। अब देखो एफ कॉस 60 डिग्री जो है वो एरिया के परपेंडिकुलर है, तो जब हम यहाँ पे प्रेशर कैलकुलेट करेंगे तो हम क्या लिखेंगे, फोर्स अपॉन एरिया नहीं लिखेंगे बल्कि F cos 60 degree upon area लिखेंगे। F cos 60 degree upon area लिखेंगे। रीजन क्या है, परपेंडिकुलर फोर्स ही कंसिडर करना है, ठीक है, नॉर्मल फोर्स ही कंसिडर करना है। नॉर्मल का मतलब क्या होता है यहाँ पे, परपेंडिकुलर। तो हम अगर एंगल पे फोर्स लगा रहे हैं तो उसका एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लेंगे और वो परपेंडिकुलर कंपोनेंट यहाँ पे यूज करेंगे।
अगर आप फोर्स परपेंडिकुलर ही लगा रहे हो तो पूरा का पूरा फोर्स ले लिया जाएगा। आई बात समझ में? सो ये आपका pressure is equal to force upon area, normal force upon area, इसलिए यहाँ पे नॉर्मल फोर्स लिखा हुआ है। ये आपका प्रेशर का फॉर्मूला हो गया, समझे? चलिए अब इसका एसआई यूनिट के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई प्रेशर का एसआई यूनिट क्या होता है। SI unit of pressure, pressure का एसआई यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या फिर इसको बोला जाता है पास्कल, पीए। पीए का मतलब होता है पास्कल। तो आप अगर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लिखते हो प्रेशर में, प्रेशर का जो यूनिट होता है वो भी चलेगा, या अगर आप पास्कल लिख देते हो, इसी को अगर आप लिख देते हो फाइव पास्कल तो वो भी चल जाएगा, ठीक है। दोनों सेम चीज है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और पास्कल सेम चीज है। इसके दूसरे यूनिट्स भी होते हैं, तो अगर मैं अदर यूनिट्स की बात करूं तो दूसरे यूनिट्स पर ध्यान दे देते हैं, अदर यूनिट्स। तो इसका एक और यूनिट होता है जिसको बोला जाता है बार। तो one bar is equal to ten raise to five pascal होता है, या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। दूसरा आपका एक और फॉर्मूला होता है उसका, एक और यूनिट होता है hecta pascal. Hecta pascal, one hecta pascal is nothing but hundred pascal, ठीक है। देखो जहां जहां पास्कल लिख रहा हूं उसका मतलब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी है, मतलब ये ten raise to five newton per metre square भी होगा। पास्कल मतलब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी होता है। एक और यूनिट होता है इसका M M of H G, M M of H G, M M मतलब मिलीमीटर, एच जी मतलब मर्क्यूरी होता है। अब ये M M of H G कैसे आया ये तो हम आगे जरूर डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप याद रखो कि ये एक और यूनिट होता है एम एम ऑफ एच जी, और इसका जो पास्कल में होता है वैल्यू वो one thirty three point three two pascal होता है, <laughs> ठीक है। एक और यूनिट होता है इसका टॉर, टॉर होता है, और वन टॉर का मतलब भी one thirty three point three two pascal होता है। मतलब one M M of H G का वैल्यू और टॉर का वैल्यू सेम होता है, तो आप ऐसे लिख सकते हो one M M of H G is equal to one torr, समझ गए? तो ये भाई आपका सारा एसआई यूनिट हो गया प्रेशर का। प्रेशर सॉरी प्रेशर का SI unit newton per metre square और पास्कल होता है, बाकी ये सारे के सारे यूनिट्स भी आपके यूज होते हैं। So this was all about pressure exerted by a fluid, समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले टॉपिक की तरफ, और हमारा अगला टॉपिक है pressure exerted by liquid column. Pressure exerted by liquid column, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। Pressure exerted by liquid column. अब देखो इस केस में हम लोग को क्या करना है, मैं एक यहाँ पे कंटेनर ले लेता हूँ, ये एक कंटेनर ले लिया हमने लिक्विड का, और इसके अंदर हम लोग भरते हैं पानी। पानी भर दो या कोई भी एक फ्लूइड भर दो इस तरीके से। ये फ्लूइड भर दिया पूरा, ठीक है। अब इस फ्लूइड का एक छोटा सा हिस्सा कंसिडर कर लो, मतलब ये फ्लूइड ही है, आप मान के चल सकते हो कि एक पूरा सिलेंड्रिकल कंटेनर है, उसमें आपका पूरा फ्लूइड भरा हुआ है, कोई भी एक फ्लूइड या लिक्विड भरा हुआ है मान लेते हैं, क्योंकि pressure exerted by liquid column की बात कर रहे हैं तो ये लिक्विड भरा हुआ है। इस लिक्विड का एक छोटा सा सिलेंड्रिकल हिस्सा अज्यूम कर लेते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा सिलेंड्रिकल हिस्सा अज्यूम कर लेते हैं। इस सिलेंडर का एरिया हम ए मान लेते हैं, इसका जो एरिया है वो हम ए मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो क्या होता है कि इस पॉइंट की अगर मैं बात करूं, इसके बॉटम पे, इसके बॉटम पे मान लेते हैं प्रेशर पी है, ठीक है। तो ये प्रेशर हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो देखो प्रेशर जो होगा वो कैसे माना जाएगा कि देखो इस पॉइंट पे ये जो लिक्विड कॉलम आपको दिख रहा है ये अपना वेट एग्जर्ट कर रहा है, है ना, इसका कुछ ना कुछ वेट होगा ना, वेट एम जी, वेट क्या होता है, एम जी, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ये अपना वेट इस पर एग्जर्ट कर रहा है इस पॉइंट पे या इस पूरे एरिया पे, और इस एरिया पे वेट एग्जर्ट करने की वजह से क्या आ रहा है, प्रेशर आ रहा है। ये जो भी एरिया है सिलेंडर का उस पर ये अपना वेट एग्जर्ट कर रहा है, फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, वो फोर्स जो उसके वेट के बराबर उसको दबा रहा है वो अपने वेट की वजह से। तो इस दबाने की वजह से इस पूरे एरिया पे जो प्रेशर आ रहा है आप उसको बोल सकते हो कि it is pressure exerted by liquid column. अब इस प्रेशर का हम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, तो भाई आपका प्रेशर क्या हो जाएगा, वेट, वेट अपॉन एरिया। देखो प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया होता है। अब यहाँ पे फोर्स क्या लग रहा है बताओ, इसी का वेट लग रहा है, सिलेंडर का वेट लग रहा है, तो that is why it is weight upon area. तो मैं P लिख सकता हूं, P is equal to M G upon area. अब देखो ध्यान से, देखो डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों, डेंसिटी इज इक्वल टू लिख देता हूं यहाँ पे, डेंसिटी इज इक्वल टू होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो आप मुझे बताओ कि मास इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mass is equal to density into volume, यही होगा ना। तो यहाँ पे देखो मैं ऐसा लिख सकता हूं, mass is equal to density multiplied by volume, यही मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, mass is equal to density multiplied by volume. So therefore यहाँ पे V लिख देते हैं कि V क्या है यहाँ पे, V is nothing but volume, volume of cylindrical part, cylindrical part.
ठीक है ना सी, तो यहाँ पे आप एक काम करो, m के जगह पे क्या लिख सकते हो, रो इंटू we लिख सकते हो। देयरफॉर प्रेशर क्या हो जाएगा बताओ, pressure is equal to <laughs> m की जगह पे rho into volume into g upon area. अब देखो ये वॉल्यूम सिलेंडर का वॉल्यूम है, जो यहाँ पे सिलेंडर आपको दिख रहा है, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है बता सकते हो मुझे? देखो अगर मैं सिलेंडर के वॉल्यूम की बात करूं, ये भाई पार्ट अलग से रख दो, अगर मैं सिलेंडर के वॉल्यूम की बात करूं तो सिलेंडर का वॉल्यूम याद रखना, volume of a cylinder is nothing but base का एरिया, बेस का एरिया और multiplied by height, multiplied by height, ये सिलेंडर का वॉल्यूम होता है, आप ध्यान रखना, बेस का एरिया मल्टीप्लाइड बाय हाइट। अब एरिया क्या है बताओ, ये सर्कुलर है ना, तो pi R square into H होता है। तो ये आपने वॉल्यूम पढ़ा होगा कि पाई आर स्क्वायर इंटू एच होता है किसका, सिलेंडर का। और वो पाई आर स्क्वायर है क्या, बेस का जो सर्कुलर एरिया है वो एरिया, तो वॉल्यूम जो होता है सिलेंडर का वो एरिया मल्टीप्लाइड बाय हाइट होता है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं रो इंटू इसका एरिया, और मान लेते हैं इसका जो हाइट है वो हाइट एच है, तो rho into area into H into g upon area, area area हो जाएगा कैंसिल, तो फाइनली ये आपका आ जाएगा रो जी एच। तो pressure due to liquid column, <laughs> ध्यान से सुनना, pressure due to liquid column क्या होता है, रो जी एच होता है। This is pressure due to liquid column. तो एक लिक्विड कॉलम के वजह से, अगर मान लो एच हाइट का लिक्विड कॉलम है तो उसके बॉटम पे जो प्रेशर आएगा लिक्विड कॉलम की वजह से, उस लिक्विड कॉलम की वजह से ये प्रेशर है रो जी एच। तो प्रेशर देखो आपका जो है वो डेंसिटी पे एक तो डिपेंड करता है, जी तो हम वैसे कांस्टेंट मान के चलते हैं अगर हम हाई अर्थ से बहुत ऊपर नहीं जा रहे हैं तो, और उसके बाद उसका एच मतलब लिक्विड कॉलम का एच कितना है। अगर लिक्विड कॉलम हम फिक्स कर दें, जैसे इसके अंदर वाटर ही भरा हुआ है, तो डेंसिटी भी फिक्स हो जाएगा। तो आप देखो ध्यान से कि आपका जो प्रेशर है it is directly proportional to height, समझे? लिक्विड कॉलम का जितना ज्यादा हाइट होगा उतना ही ज्यादा प्रेशर होगा, हाइट कम होगा तो प्रेशर भी कम होगा। दूसरी बात, independent of area, independent of area, आपका जो प्रेशर होता है वो एरिया के इंडिपेंडेंट होता है। मतलब अगर सपोज करो हमने सिलेंडर का एरिया ज्यादा भी लिया होता पर हाइट अगर सेम लिया होता तो प्रेशर आपका सेम आता, क्योंकि प्रेशर के इक्वेशन में आपका एरिया आ ही नहीं रहा है। इस प्रेशर के इक्वेशन में आपको कहीं एरिया दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा। इसका मतलब क्या कि आपका प्रेशर जो है वो सिर्फ और सिर्फ हाइट पे डिपेंड करता है लिक्विड कॉलम के। तो अगर मैं ये पूरा का पूरा ये पूरा सिलेंडर भी ले लूं ये पूरा का सिलेंडर का एरिया यहाँ से लेकर यहाँ तक ले लूं, तब भी आपका जो बॉटम पे प्रेशर होगा वो सेम होगा, क्योंकि एरिया पे प्रेशर डिपेंड ही नहीं करता। इन शॉर्ट, चाहे आप इतना बड़ा सिलेंडर लेते हैं या छोटा लेते हैं, ये पूरा का पूरा साइज ही ले लेते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो यहाँ पे आपका हर पॉइंट पे प्रेशर जो होता है वो सेम होता है। अरे सेकेंड गड़बड़ हो गया, जस्ट अ सेकेंड, अरे हम्म देखो तो ये पूरा का पूरा एरिया आप देख रहे हो यहाँ पे, अगर यहाँ से लेकर मैं यहाँ तक पूरा एरिया ले लिया होता तब भी बॉटम पे प्रेशर सेम होता। तो इससे हमें एक चीज और क्लियर समझ में आती है कि हर पॉइंट पे एक ही हॉरिजॉन्टल लाइन पे, हर पॉइंट पे या एक ही हॉरिजॉन्टल लेवल पे हर पॉइंट पे आपका प्रेशर सेम होता है। तो मैं ये वाला पार्ट यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, ये आपको याद रखना है, आप नोट डाउन कहीं कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज लिख रहा हूँ, वो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पहली चीज तो ये pressure is independent of area, area पे डिपेंड नहीं करता। दूसरा यहाँ पे देखो सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे, at same horizontal level, at same horizontal level, horizontal level pressure at every point is equal, pressure at every point is same. मतलब अगर लिक्विड कॉलम के, मान लो लिक्विड कॉलम है और ये लिक्विड कॉलम आपका यहाँ तक भरा पड़ा है, ठीक है, तो अगर मैं ये हॉरिजॉन्टल लेवल कंसिडर करता हूँ तो हमने देखा है कि उस हॉरिजॉन्टल लेवल के ऊपर लिक्विड कॉलम का हाइट कितना है, बस वही प्रेशर डिसाइड करेगा। हाइट ज्यादा प्रेशर ज्यादा, एरिया पर डिपेंड नहीं करता। तो इसका मतलब इसके ऊपर कितना हाइट है लिक्विड कॉलम का, इस बात पर डिपेंड करेगा कि इन पॉइंट्स पे कितना प्रेशर है। और इस हॉरिजॉन्टल लेवल पे सब के सब ये जितने भी पॉइंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर जो आपका होगा वो सेम होगा, क्योंकि एरिया कितना भी बड़ा रहने तो उससे फर्क नहीं पड़ता है, उसके ऊपर हाइट देखी जाती है खाली। तो इस एरिया पे इसके ऊपर हाइट तो हर जगह पे सेम है, तो हर पॉइंट पे यहाँ पे आपका प्रेशर क्या होगा, इक्वल होगा। So at same horizontal level pressure at every point is same. और ये बात तभी वैलिड होगी जब आपका लिक्विड रेस्ट पे होगा। फ्लो होने के केस में केसेस अलग होते हैं, वो हम बात की बात करेंगे। फिलहाल यहाँ पे जो है at same horizontal level pressure at every point is same. So this is pressure exerted by liquid column, ठीक है। हाँ, इसमें एक और बात है बच्चों जो मैं आपको बताना भूल गया। यहाँ पे हम जो भी बातें कर रहे हैं वो एक्चुअली में हाइड्रोस्टैटिक्स की बात हो रही है, हाइड्रोस्टैटिक्स। तो ये जो भी पढ़ाई है आपका प्रेशर का जो हमने स्टार्ट किया था, that is hydrostatics. Hydrostatics का मतलब होता है study of fluid at rest, Study of fluid at rest. Actually में होता क्या है ना कि जब आपका फ्लूइड रेस्ट पे होता है तब उसकी प्रॉपर्टीज अलग होती हैं, तब उसका बिहेवियर अलग होता है। जब वो फ्लो होने लग जाता है तब उसकी प्रॉपर्टीज अलग हो जाती है। इसलिए जब लिक्विड या फ्लूइड आपका रेस्ट पे है तब उसको हम अलग से पढ़ते हैं, और जब लिक्विड रेस्ट पे होता है तब जब हम उसको पढ़ते हैं तो उसको बोला जाता है हाइड्रोस्टैटिक्स। लेकिन जब आपका लिक्विड फ्लो होने लग जाता है तब जब आप उसकी पढ़ाई करते हो तो उसे बोला जाता है हाइड्रोडायनेमिक्स। तो हाइड्रोडायनेमिक्स जो है वो हम आगे पढ़ेंगे जब आपका हाइड्रोस्टैटिक्स कंप्लीट हो जाएगा इसी चैप्टर में। फिलहाल जहां जो भी केसेस हम लोग देख रहे हैं और जो भी फ्लूइड की बातें कर रहे हैं उसमें आपका फ्लूइड जो होगा वो रेस्ट पे होगा। इसलिए ये जो स्टेटमेंट है वो याद रखना, ये फ्लूइड जब रेस्ट पे होगा तो ही वैलिड है, that at same horizontal level pressure at every point is same. ठीक है, क्योंकि फिलहाल हम हाइड्रोस्टैटिक्स पढ़ रहे हैं जहां पे आपका फ्लूइड रेस्ट पे है। ठीक है, राइट, क्लियर है। तो यहां पे आपका ये pressure exerted by liquid column का जो ये, अ, इक्वेशन हमने डिराइव किया है ये कंप्लीट होता है। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे अब हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में। क्या? एटमॉस, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अभी एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है वो देखो। सी, हम लोग बेसिकली अर्थ पर रहते हैं, सब लोग को पता है ये बात। ये मान लो तुम्हारा अर्थ है, ठीक है, अर्थ के अराउंड आप देखोगे तो एक पूरा रीजन है जिसमें पूरा एयर भरा हुआ है। ये पूरा एयर के बहुत सारे लेयर्स है, गैसेस के लेयर्स है जिसको आप एयर बोलते हो। और ये करीबन आप देखोगे तो आठ किलोमीटर ऊपर तक है, एट किलोमीटर या फिर एट थाउजेंड मीटर तक का पूरा एक eight thousand, eight thousand metre height तक का पूरा का पूरा आपका एक एयर का कॉलम है, एयर का पूरा का पूरा लेयर है। और इसी एयर के रीजन को हम लोग बोलते हैं एटमॉस्फेयर। ठीक है, और इसी एटमॉस्फेयर के अंदर हम रहते हैं। यहाँ पे हम रहते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, पहाड़ होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है। यहाँ पे कहीं नदी है, समंदर है, ये सारी चीज़ें हैं। तो हम इस एयर के कांटेक्ट में, हम इस एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में, हमारे इर्द गिर्द जो भी एयर है पूरा का पूरा आठ किलोमीटर तक का पूरा एयर का जो पूरा रीजन है, इसी को हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं। ये एटमॉस्फेयर हमारे कांटेक्ट में है और हम पर फोर्स एक्सर्ट करता है, या अर्थ में जो भी ऑब्जेक्ट्स है, इस एटमॉस्फेयर के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट्स है उस पर ये प्रेशर एक्सर्ट करता है। इसी प्रेशर को बोला जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर।
अब देखो एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर हमको कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? सी, प्रेशर का मतलब क्या होता है? प्रेशर का मतलब होता है फोर्स अपॉन एरिया, राइट। तो यहाँ पे हम देखो क्या करते हैं, जैसे मान लो इस पेड़ के ऊपर कितना प्रेशर लग रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, अगर हमें ये कैलकुलेट करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक यूनिट एरिया का पूरा कॉलम ले लेंगे, मतलब वन मीटर स्क्वायर एरिया का एक कॉलम ले लेंगे, और ये पूरा एयर का कॉलम कहाँ होगा, लगभग आठ किलोमीटर तक होगा। तो ये आठ किलोमीटर का जो पूरा कॉलम है ये वन मीटर स्क्वायर के एरिया पे, यूनिट एरिया पे जितना फोर्स एग्जर्ट कर रहा है यहाँ पे, वही आपका प्रेशर हो जाएगा। मतलब किसी भी पॉइंट पे अगर आप प्रेशर चाहते हो तो उस पॉइंट पे पूरा ये आठ किलोमीटर का जो एयर कॉलम है वो जितना फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, that force per unit area, unit area में जितना फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, that is what you call atmospheric pressure. तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर का डेफिनेशन है। तो ये डेफिनेशन मैं आपको लिख के दे दूंगा, जो हैंड रिटन नोट्स है उसमें एग्जैक्टली और प्रॉपरली सारी की सारी चीजें लिखी हुई होंगी, आप उसे रेफर कर लो। और ये जो भी एक्सप्लेनेशन है ये पूरा पीडीएफ भी बनाकर आपको मैं दे दूंगा। तो ये आपका होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो याद रखना एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है काफी ज्यादा होता है और ये अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग हो सकता है। जैसे अगर आप पहाड़ पे चढ़े जाओ तो पहाड़ पे जाने से क्या होता है, आपकी हाइट थोड़ा आप ऊपर चले गए ना तो एयर कॉलम जो है एक तो छोटा भी हो जाएगा, और जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो, मतलब अर्थ के सरफेस के ऊपर जाते हो, वैसे वैसे एयर की डेंसिटी कम होने लग जाती है। एयर की डेंसिटी भी कम हो जाती है और एयर कॉलम का जो लेंथ है वो भी धीरे धीरे घटने लग जाता है। इसकी वजह से क्या होता है कि ऊपर जाते समय प्रेशर जो है वो डिक्रीज होने लग जाता है, प्रेशर डिक्रीजेस। दो रीजन की वजह से प्रेशर डिक्रीज होता है, एक तो आपका डेंसिटी जो है वो भी कम होने लगता है, और एयर कॉलम की हाइट, क्योंकि आप ऊपर जा रहे हो तो उसके ऊपर का एयर कॉलम का हाइट ये भी डिक्रीज होने लग जाता है, और इन दोनों की वजह से आपका एयर का प्रेशर या एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप समझ सकते हो मतलब एयर का प्रेशर, ये भी धीरे ऊपर जाते जाते धीरे धीरे कम होने लग जाता है, समझे। अब देखो जो सी लेवल है, सी लेवल मतलब जो समंदर का लेवल है, ये आप सी लेवल बोलो, मतलब जहां पर समंदर है वहां से अगर आप पूरा एयर कॉलम लेते हो तो ये लगभग ये जो पूरा प्रेशर आपका सी पे एग्जर्ट कर रहा है, सी लेवल पे जो प्रेशर आता है, यहां पे जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है सी लेवल पे, इस प्रेशर को नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोला जाता है, <laughs> नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और ये सबसे ज्यादा वैल्यू होगा क्योंकि ये सबसे बॉटम पे है, सबसे बॉटम सबसे नीचे है, तो ये सबसे ज्यादा प्रेशर का वैल्यू यहीं पे होता है। और इसके बाद आपका धीरे धीरे जैसे ऊपर जाओगे तो प्रेशर का वैल्यू कम होने लग जाता है। नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर की मैं बात करूं तो इसको हम पीओ से अगर डिनोट करें तो इसका वैल्यू 1.01 three two five into ten raise to five pascal होता है, इतना वैल्यू होता है। और उसी को हम क्या बोल देते हैं, one A T M, that is one atmosphere या फिर one atmospheric pressure. One atmospheric pressure का वैल्यू क्या होता है, one point zero one three two five into ten raise to five pascal. इसका मतलब प्रेशर को मेजर करने का एक और यूनिट आ गया आपका एटीएम। एटीएम का मतलब होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर या फिर एटमॉस्फेयर बोल दोगे तो भी सिर्फ चलेगा, ये प्रेशर का यूनिट। और इसका वैल्यू क्या होता है, one point zero one three two five into ten raise to five pascal. तो हम लोगों ने जो यूनिट्स लिखा था प्रेशर का, उसमें एक और यूनिट आप ऐड कर सकते हो, दैट इज वन एटीएम। और वन एटीएम का वैल्यू होता है one point zero one three two five into ten raise to five pascal. ठीक है, ये भी आपके एक यूनिट में आ गया। तो वन एटमॉस्फेयर का प्रेशर यहाँ पे आपका एग्जर्ट हो रहा है। और देखो अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ten raise to five pascal ये प्रेशर काफी ज्यादा होता है, क्योंकि आपके सर पे मान लो प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है ये एटमॉस्फेयर, तो आपके सर पे लगभग आठ किलोमीटर का एयर कॉलम है जो आपको दबा रहा है। और ये जबरदस्त प्रेशर होता है, सिर्फ आपके सर को ही नहीं बल्कि आपके पूरे बॉडी के हिस्से को, हर जगह या हर ऑब्जेक्ट जो भी एयर के अंदर रखा हुआ है उसका सरफेस इतना प्रेशर एग्जर्ट या इतना प्रेशर फील करती है। तो अब मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर हमारी बॉडी इतना प्रेशर फील कर रही है तो हमें पता कैसे नहीं चल रहा, क्योंकि ये प्रेशर बहुत ज्यादा है। आ, इस प्रेशर को अगर आप इमेजिन करो तो ये प्रेशर कुछ ऐसा है कि जैसे अगर मान लो आपके सर पे लगभग हजार किलो का कोई सामान रख दे, तब जो आप प्रेशर फील करोगे उतना प्रेशर अभी फिलहाल ये एटमॉस्फेयर आप पर एग्जर्ट कर रही है, वो भी बॉडी के हर एक पार्ट पे, तो फिर हमें फील क्यों नहीं होता? देखो एक्चुअली होता क्या है कि ये जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेयर आप पर एग्जर्ट कर रही है, लेकिन आपके बॉडी के अंदर भी फ्लूइड होता है। आपके बॉडी के अंदर एयर है, आपके बॉडी के अंदर ब्लड है, वाटर है, तो आपके बॉडी के अंदर भी फ्लूइड है। तो मान लो अगर ये आपका बॉडी है इस तरीके से, तो अगर आपको बाहर से प्रेशर एग्जर्ट किया जा रहा है, कितना प्रेशर एग्जर्ट किया जा रहा है आप पर, इतना one point zero one three two five into ten to five pascal, one atmosphere का प्रेशर। तो आपके अंदर जो बॉडी फ्लूइड है, ये बॉडी फ्लूइड भी क्या करती है, एग्जैक्टली उतना ही फोर्स लगाकर बाहर की ओर या उतना ही प्रेशर आपको बाहर की ओर एग्जर्ट करती है और इस बाहर के प्रेशर को बैलेंस कर लेती है। अगर दोनों प्रेशर में से एक प्रेशर भी कम हुआ तो याद रखा कि आपकी हालत खराब हो जाएगी। मान लो आप पानी के अंदर सी लेवल के अंदर घुस जाते हो, समंदर के अंदर चले जाते हो, तो समंदर के अंदर जाने से होता क्या है, आपका बाहर का प्रेशर ज्यादा हो जाता है, अंदर का जो बॉडी फ्लूइड है उसका प्रेशर तो उतना ही होगा, बॉडी फ्लूइड भी लगभग उतना ही प्रेशर लगा के बाहर के प्रेशर को बैलेंस करके रोके रखती है, और इसलिए हमारा जो बॉडी है एकदम जबरदस्त है, सही है, और हम इसको लेके कहीं भी जा सकते हैं बड़े आसानी से।
और हमें कुछ होता भी नहीं है। अगर मान लो इस बॉडी को कॉम्प्रेस किया जाए, मतलब अगर सपोज करो तुम समंदर के अंदर चले गए, एकदम गहरे पानी में चले गए, तो गहरे पानी में बाहर का जो प्रेशर होता है वो ज़्यादा हो जाता है और अंदर का प्रेशर उतना ही रहता है, अंदर का प्रेशर उतना ही रहता है और बाहर का प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से आपको वो दबा देगा और आप सिकुड़ने लग जाओगे। हो सकता है इसकी वजह से आपकी नसें फट जाए और हो सकता है कि ये काफ़ी डेडली भी हो, खतरनाक भी हो और आपकी मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए बहुत अंदर अगर आप समंदर में चले गए तो फिर याद रखना बाहर के प्रेशर की वजह से आपको वो पूरी तरह से निचोड़ देगा, दबा देगा और हो सकता है कि इसमें आप अपनी जान भी गंवा बैठो। अगर आप सपोज करो बहुत ऊपर भी चले जाते हो, मान लो एकदम पहाड़ के ऊपर चले गए, तो होता क्या है कि एकदम पहाड़ के ऊपर चले जाओगे जहां पे प्रेशर कम हो जाएगा, तो बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपने क्या किया, कम कर दिया, लेकिन अंदर का तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर उतना ज्यादा ही है ना, जितना पहले था उतना ही है। बाहर का प्रेशर अगर कम होता है और अंदर का ज्यादा हो जाएगा तो अंदर का जो फ्लूइड या ब्लड है वो बाहर आने की कोशिश करेगा, आपको फाड़ के निकलने की कोशिश करेगा। <laughs> समझे? ऐसे प्रोसेस में कैसा होता है कि कई बार आपने सुना होगा जब बहुत ऊंचाई पे कोई चला जाता है तो उसकी नस फट जाती है, नाक में से खून बहने लग जाता है। उसका रीजन क्या होता है? रीजन यही है, अंदर का तो उतना ही प्रेशर है जितना आप आ, ज़मीन पर थे तब आपको लग रहा था, लेकिन जब आप बहुत ऊपर चले गए तो बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो गया, अंदर का उतना ही ज़्यादा था। अंदर का फ्लूइड प्रेशर की वजह से बाहर आने की कोशिश करता है और इसीलिए नस फटने का डर होता है, नाक में से खून बहने लग जाता है। समझे? तो एक्चुअली में जब आप ज़मीन पर हैं तो ये बाहर का और अंदर का प्रेशर दोनों जो है वो एक दूसरे को बैलेंस करता है और तभी हम इतने अच्छे से रह पाते हैं। इतना ज़्यादा प्रेशर हमारे सर पे लग रहा है उसके बावजूद, समझे? और ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि मैं बता रहा हूँ कि एक बार एक कहानी मैंने सुनी थी, इसमें क्या किया था, दो हेमिस्फेरिकल शेल लिया था इस तरीके से। दो हेमिस्फेरिकल शेल मतलब जो आपका दो हेमिस्फीयर होता है ना, खाली हेमिस्फीयर, वो लिया, उसको जोड़ दिया और किसी तरीके से इसके अंदर का एयर बाहर निकाल दिया। अब एयर बाहर निकाल दिया तो इसका मतलब क्या, ये पूरा वैक्यूम हो गया, खाली हो गया, अंदर वैक्यूम क्रिएट कर दिया गया, ये पूरा खाली हो गया। और उसके बाद यहां से रस्सी बांध दिया और यहां से रस्सी बांध दिया। अब यहां से घोड़ा पकड़ के खींच रहा है और यहां से भी घोड़ा पकड़ के खींच रहा है। दो घोड़े अपनी पूरी ताकत, घोड़ा था या हाथी था एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, पर यस पावरफुल दो एनिमल्स इसको दोनों तरफ से इसको खींच रहे हैं, लेकिन ये एक दूसरे से अलग नहीं हो रहा है। और इनको चिपकाया नहीं गया था, बस क्या किया गया था, ऐसे एक दूसरे के सामने लाके रखा और इसके अंदर का एयर निकाल के फेंक दिया। अब एयर निकाल के फेंक दिया तो अंदर का प्रेशर तो जीरो हो गया, अंदर कोई प्रेशर नहीं है, और बस इसके ऊपर अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। अब देखो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर ने क्या कर रखा है, दोनों तरफ से एटमॉस्फेरिक प्रेशर हर तरफ से लग के दोनों को जोड़ के रखा है। और ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर इतना स्ट्रांग था कि दो घोड़े हाथी मिलकर भी इन दोनों स्फीयर्स को इट इट्स एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से अलग नहीं कर पाए, समझे? तो ये इतना पावरफुल होता है आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर। वो प्रेशर हमारे पूरे बॉडी पे पड़ रहा है अभी, हमें कुछ नहीं हो रहा है। रीजन सिंपल है कि भाई अंदर का जो बॉडी फ्लूइड है उसका प्रेशर जो है उसने हमको संभाल के रखा हुआ है, राइट, समझ गए? तो मैं इस पार्ट को यहां से हटा देता हूं और एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कॉन्सेप्ट आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। अच्छा, इसमें दो वर्ड आता है, एक होता है आपका वैक्यूम। वैक्यूम का मतलब होता है वो जगह, रीजन जहां पे गैस प्रेशर, गैस का जो प्रेशर होता है it is less than, is considerably, is considerably less than atmospheric pressure. अगर एटमॉस्फेरिक से काफी कम प्रेशर है, गैस प्रेशर, गैस प्रेशर मतलब कोई भी गैस हो, अगर कोई भी गैस मतलब किसी भी रीजन में अगर कोई गैस है, अगर वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर से काफी कम प्रेशर होता है तो हम उसको क्या बोल देते हैं, उस रीजन को वैक्यूम बोल देते हैं। अब आपके दिमाग में होगा सर वैक्यूम तो वो जगह है ना जहां पे कोई भी पार्टिकल्स नहीं होता है। देखो ऐसा नहीं होता है, कोई भी जगह को आप वैक्यूम बोल सकते हैं। इवन आप सपोज करो अगर एक डब्बा लेते हो, डब्बे के अंदर अगर मान लो एयर या कोई भी गैस भरा पड़ा है और आपने इसका प्रेशर काफी कम कर दिया, इतना कम कर दिया कि बाहर के कंपैरिजन में, बाहर के एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कंपैरिजन में इसके अंदर का प्रेशर काफी कम हो चुका है, तो हम इसको वैक्यूम, इसको भी वैक्यूम बोल देंगे। वैक्यूम मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कंपैरिजन में काफी कम प्रेशर हो जाए, वो वैक्यूम हो जाता है। हाँ, जो आप और हम वैक्यूम की बात करते हैं जहां पे एक भी पार्टिकल नहीं है, जहां पे प्रेशर जीरो है, उसको हम लोग परफेक्ट वैक्यूम बोलते हैं। जिसकी हम बात करते हैं ना, वो क्या होता है, परफेक्ट वैक्यूम, जहां पे कोई भी पार्टिकल नहीं होता, नो पार्टिकल, ये होता है आपका कंप्लीट वैक्यूम या परफेक्ट वैक्यूम। तो परफेक्ट वैक्यूम होगा वहां पे आपका ऑब्वियसली बात है प्रेशर होगा जीरो, राइट। और सबसे ज्यादा प्रेशर आपको सी लेवल पे मिलेगा, जिसको हम नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं, जिसका वैल्यू ये होता है। बाकी आपने देख लिया कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर का क्या चक्कर है, and I hope atmospheric pressure के बारे में आपको क्लियर आइडिया यहाँ पे आ चुका होगा, ठीक है, समझ गए। तो जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसका नोट्स और पॉइंट्स मैं आपको लिख के तो दे ही रहा हूँ, साथ ही साथ आपको इसका भी पीडीएफ मिल जाएगा। और यहाँ पे आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर वाला टॉपिक होता है खत्म।